इन दिस वीडियो I am going to share with you all the Lifetime Boyle White box office collection of Bollywood film Black दोस्तो Black जो रिलीस हुई ती 4 February 2005 को और ये एक Bollywood drama film है जिसको 5 में से 4 star की rating दी गई थी यानि कि फिल्म को rating और reviews काफी अच्छे दिये गए थे इसके director, producer और writer तीनों एक ही है जिनका नाम है संजे लीला भनसाली बात करते हैं कास्ट की इसमें महानायक, अमिता बच्चन और रानी मुखर जी लीड रोल में नज़राये थे और फिल्म की पूरी स्टोरी में इनी दोन के पर focus किया गया था अब जो फिल्म है Black इसकी स्टोरी inspired है एक Hollywood फिल्म से जो आय थे 1962 में जिसका नाम था The Miracle Worker अब बॉलिवुड फिल्म Black का एक remake बन चुका है इंटरनेशनल लेवल में जो आया था तर्की में अब तर्की कंट्री है अब बताते हैं फिल्म के collections की बात करते हैं फिल्म का इंडिया का lifetime जो net collection था वो ता 23 करोड 19 लाक रुपे का 23 करोड 19 लेक रुपीज का इंडिया का lifetime जो gross collection था वो ता 33 करोड 2 लेक रुपीज का इंडिया से बाहर यानी overseas market में 33 करोड 57 लेक रुपीज की collection की थी और सब कुछ include करेके फिल्म का lifetime worldwide जो total gross collection था वो ता 66 करोड 59 लेक रुपीज का रही पाद budget इसका budget था 23 करोड का यानी 23 करोड का अब फिल्म के जो budget है उस हिसाब से फिल्म को दो verdict दी गई थी एक verdict थी जो फिल्म का इंडिया का net collection हुआ था उस purpose के हिसाब से एक verdict थी जो फिल्म का इंडिया का net collection था और इंडिया से जो दोनों को include करके चलिए बात करते हैं वर्डिट यानी hit और flop की तो बतारें कि जैसे कि मैंने बताया फिल्म का budget था 23 करोड का और फिल्म का इंडिया का life time net collection था 23 करोड 19 लाक रुपीज का तो उस हिसाब से जो black है वो इंडिया के collection के हिसाब से box office पर average साबित हुई थी लेकिन इंडिया का net collection और इंडिया से बाहर का collection दोनों को include करके फिल्म जो है वो box office पर ब्लोग बस्टर साबित हुई थी यानि फिल्म ब्लैक की जो official verdict है worldwide collection करके वो थी ब्लोग बस्टर की बताले कि फिल्म के रैंकिंग की बात करते हैं अब फिल्म का जो इंडिया का life time net collection था और जो gross collection था उस हिसाब से फिल्म जो है साल 2005 की बॉलिवुड की 9th नंबर पर रही थी यानि 9th position पर रही थी लेकिन इंडिया का net collection जो था इंडिया का gross collection इंडिया से बाहर का collection यानि जो worldwide collection था वो सब include करके फिल्म जो है साल 2005 की बॉलिवुड की second highest grossing film साबित हुई थी नंबर सलमान खान के film no entry चलिए ranking की बात हुई collections की बात हुई वर्डिट की बात हुई आप बात करते हैं awards की तो फिल्म जो है ब्लैक ने film fair awards में total 11 awards जीते थे और film ने film fair awards में 11 awards जीतके एक record बनाया था और दो record तोड़े भी थे और दो record जो तोड़े थे वो तोड़े थे शारु खा का और देवदास का इन दोनों फिल्मों को film fair awards में total 10-10 awards मिले थे लेकिन ब्लैक ने 11 awards जीतके इन दोनों फिल्मों का record तोड़ दिया था बतादे कि black film के सरी अमिता बच्चन को उनके film में करियर का national film awards में best actor का award दिया गया था और जो black film है इसने अलग-अलग category में total 60 awards अपने नाम हासिल किये थे इस film के अंदर total एक गाना था सिरफ एक ही गाना था गाने को compose केता मॉंटी शर्मा ने गानों के singer की बात करे गाने गायते गायतरी गांजा वाला ने चलिए बात कर लेते हैं film की basic story की बात तो film की जो basic story है उसमें क्या होता है जो राने मुखर जी होती है ना तो वो देख सकती है ना ही वो सुन सकती है अब उनको प्यार हो जाता है यानि उनका relationship start हो जाता है अमिता बच्चन के साथ जो के teacher होते हैं अब कुस्ते मद क्या होता है जो अमिता बच्चन होते हैं उनको Alzheimer की बिमारी हो जाती है यानि भूलने की बिमारी हो जाती है तो चलिए दोस्तो इसी के साथ इस वीडियो में फिल्म हाल इतना ही मैं हूँ जतिना आप सब का दोस्त और मेरे इस चैनल वॉली व्यूस का होस्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आप सब भी बन जाएं मेरे दोस्त अब आप सबसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद